दोस्तों मेरा नाम रियाज और आप देख रहे हैं Technical Riyaj चैनल। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Storybeat एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों Storybeat एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं आपके मोबाइल में, आज के इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी बताने वाला हूँ Storybeat एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन एक प्रोफेशनल स्टोरी क्रिएट एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आप यहाँ पर स्टोरी बनाना चाहे तो बना सकते हैं। इसके अंदर आप Instagram, फेसबुक, व्हाट्सएप, टिकटॉक और अलग अलग प्लेटफॉर्म के यहाँ पर स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर आपको बहुत ही प्रोफेशनल टेम्पलेट मिल जाएंगे, जिसमें आप बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से यहाँ पर जो है स्टोरी बना सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप इजी टू यूज़ एप्लीकेशन यहाँ पर होने वाली है, बहुत ही कमाल की। यहाँ पर आपको सिर्फ अलग अलग एनिमेशन और टेक्स्ट फाउंड स्टिकर क्रिएट और और भी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती है। तो जिसमें यहाँ पर आप म्यूज़िक ऐड करना चाहे तो आपकी स्टोरी में म्यूज़िक भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर म्यूज़िक का ऑप्शन मिल जाता है। एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए Storybeat एप्लीकेशन को करते हैं ओपन। तो कुछ इस तरह से जो एप्लीकेशन है मोबाइल में फर्स्ट बार ओपन हो जाती है Storybeat. जैसे Storybeat एप्लीकेशन मोबाइल में ओपन होती है, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर आपको एक कलेक्शन का ऑप्शन दिखाई देगा, जो कनेक्शन है यहाँ पर जो कलेक्शन है दोस्तों इस तरीके से दिखाई देंगे, जिसमें यहाँ पर आपको आप आप यहाँ पर व्यू ऑल पर क्लिक करते हैं तो व्यू ऑल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने अलग अलग टेम्पलेट आ जाते हैं। जैसे टेम्पलेट यहाँ पर आप देख सकते हैं, अलग अलग टेम्पलेट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें से आप जो भी टेम्पलेट यूज़ करना चाहे यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों आपको प्रो वाले टेम्पलेट भी मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको दो दोस्तों जो फ्री वाले टेम्पलेट है आप यूज़ कर सकते हैं। प्रो के अंदर दोस्तों यहाँ पर आपको प्रो वर्जन लेना होगा। प्रो का यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि आप ट्राई प्रो पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर प्रो में आपको थ्री डे फ्री वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहे तो थ्री डे ट्रायल भी ले सकते हैं, या तो आपके यहाँ मंथली प्लान है तो आप आपके हिसाब से देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इस तरह से ये एप्लीकेशन दिखाई देती है, जिसमें यहाँ पर आप स्टोरी क्रिएट करना चाहे तो आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर कोई भी एक टेम्पलेट चूज़ कर लेना है। यहाँ पर टेम्पलेट के अलग अलग कैटेगरी है दोस्तों। यहाँ पर जो ट्रेंड में यहाँ पर टेम्पलेट चल रहे हैं वो भी दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेंड में कौन कौन से टेम्पलेट चल रहे हैं। तो व्यू ऑल पर क्लिक करके यहाँ पर जितने भी ट्रेंड वाले टेम्पलेट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, और इसमें आप क्रिएट करना चाहे तो इसमें भी क्रिएट कर सकते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों नीचे की साइड में आपको स्लाइड के और यहाँ पर टेम्पलेट, यहाँ पर आपको प्रेजेंट का ऑप्शन मिल जाता है। आप प्रेजेंट देखना चाहे तो वो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको टेम्पलेट यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसमें यहाँ पर करना चाहे तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो फ्रेम चूज़ कर लेना है। उसके बाद दोस्तों उससे मिलते जुलते यहाँ पर आपको अलग अलग दिखाई देंगे स्टोरी के। तो आप यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली एक स्टोरी क्रिएट करना है तो आपको एक टेम्पलेट चूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं एक टेम्पलेट चूज़ कर लेता हूँ। टेम्पलेट कुछ इस तरह से हो जाता है ओपन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपके मोबाइल की गैलरी है वो भी ओपन हो जाती है। गैलरी ओपन होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली तरीके से एक टेम्पलेट को चूज़ कर लेना है। जो भी आपको अलग अलग यहाँ टेम्पलेट चूज़ करने के बाद यहाँ पर आपको एक फ़ोटो ले लेना है। फ़ोटो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ। फ़ोटो कुछ इस तरह से फ़ोटो ले लेना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको फ़ोटो सिलेक्ट करना होंगे, आप फ़ोटो सिलेक्ट करना चाहे तो फ़ोटो सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने ये टेम्पलेट यहाँ पर चूज़ किया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से टेम्पलेट बन चुका है और यहाँ पर ये स्टोरी बन चुकी है। यहाँ पर म्यूज़िक ऐड करना चाहे तो म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, यहाँ पर म्यूज़िक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अलग अलग म्यूज़िक दिखाई देते हैं। यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट भी मिल जाते हैं, आप चाहे तो साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। और यहाँ पर कोई म्यूज़िक को आप सर्च करना चाहे तो म्यूज़िक को आप सर्च भी कर सकते हैं। म्यूज़िक को यहाँ पर सर्चिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों प्रेजेंट आप यहाँ पर जो फोटो आपने ऐड किया हुआ उसके अंदर अलग अलग इफेक्ट लगाना चाहे तो वो भी लगा सकते हैं। यहाँ पर आप अलग अलग ऑब्जेक्ट को कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्टिकर और टेक्स्ट का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। अलग अलग फाउंट में अलग अलग टेक्स्ट भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पर आपको टेक्स्ट भी मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे को यहाँ पर अलग अलग टेक्स्ट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो इसी तरह से आप टेक्स्ट ऐड करना चाहे तो टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपको स्टिकर्स का ऑप्शन मिल जाता है। आप स्टिकर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ बहुत सारे आपको स्टिकर मिल जाते हैं। तो जिस तरीके के स्टिकर आप यहाँ पर ऐड करना चाहे उस तरीके के स्टिकर आपको यहाँ मिल जाते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। ऊपर की साइड में आपको सर्च वाला ऑप्शन भी मिल जाता है। दोस्तों स्टोरी को यहाँ पर आप सेव करना चाहते तो यहाँ पर एक शेयर का ऑप्शन दिखाई दे रहा हूँ, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों जो आपकी स्टोरी यहाँ पर सेव होना स्टार्ट हो जाएंगी। यहाँ पर आपको एक ऐड दिखाई देंगे, ऐड को आपको देख लेना है। ऐड को देख लेने के बाद यहाँ पर कुछ सेकंड ऐड को देख लेना है। यहाँ पर ऐड दिखाई देंगी, उसके बाद ऐड को हटा देना है और जो आपकी स्टोरी है यहाँ पर सेव हो जाती है। तो इस तरह से आप स्टोरी भी सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। यहाँ पर एप्लीकेशन में आप अलग अलग प्रोफेशनल स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं।